आप सभी को मेरा नमस्कार मैं उश्मा तंदेड आपका आज के सेशन में स्वागत करती हूं जो meditation on fear of success सफलता के भाई पर है आए पहले इस डर को समझते हैं सफलता का डर जिसे success anxiety या success वोप्या के रूप में भी जाना जाता है एक बहुत ही वास्तवे लेकिन अक्सर गलत समझा जाने वाला संगाश है यह जानना महत्वपून है कि लोग अक्सर सफलता से नहीं डरते हैं किन्तु इस बात से डरते हैं कि उनको अपनी सफलता की कीमत अपनी किसी मोव्यवान चीज देकर चुकाने पड़ेगी और अधिक तर लोगों में यह डर उनके अतीत से उत्पन होता है काम को टालना विलम्भ करना परफेक्शनिस्म काम त्याग देना लक्षों की कम और गिल की भावना इसकी विशेशता है तो पहला कदम इस डर को पहचानना है सफलता के डर की पहचान करने में अक्सर समय के साथ विवहार के पैटन्स को देखना शामिल होता है जैसे की लोगों की अटेंशन से आपको शर्म आती है और बैचैनी होती है सफलता के कारण अपने प्रियजनों को पीछे छोड़ने की चिंदा होती है आप मानते हैं कि सफलता आपको अकेला कर देगी या आपको बदल देगी सफलता के कारण नई जिम्मेदारियां प्राप करनी के बारे में आप चिंदित हो जाते हैं इस विवहार के कई कारण हो सकते हैं जैसे की लोगों के प्रतिक्रिया का डर नकारतमक अनुभव इंपोस्टस सिंड्रोम शर्मीला सभाव सूशल एंसाइटी अलोचनाउं का डर परिवर्थन का डर अपने प्रियजनों को खोने का डर या बच्पन की अनुभव हो सकते हैं क्योंकि आज हम गैरे मुद्दों पर काम करने वाले हैं मेरा सुझाव है कि आप इस मटेशन को करने के लिए लगभग तीस मनिट का समय दें जहां आप अपना हंड़िट परस सत्प्रतेशन ध्यान दे सकते हैं साथ ही बहतर परिनामों के लिए इस्थ्यान को नियमित रूप से कम सकत तीस दिनों तक थर्टी डेस तक सुने या जब तक सुने जब तक आपको इसकी आवश्यक्था मैसूस हो सुआई अब शुरू करते हैं एक शांद जगह पर एक आरामदायक पुजीशन में बैठें अपने आँख को बस इस शण में रिलाक्स होनी के लिए तयार करें अब आप अपनी आखें बंद कर सकते हैं तीन गैरी लंबी सांसे ले अपनी नाख के माध्यम से सांस अंदर ले और अपने मूं के माध्यम से बाहर छोड़े हर बार जब आप सांस चुड़ते हैं आपका मन शांद और शांद हो रहा है क्लियर हो रहा है स्पश्ट हो रहा है और हर बार जब आप सांस अंदर लेते हैं तो मैसूस करें कि आपका श्री और भी ज्यादा रिलाक्स हो रहा है कमफर्टेबल हो रहा है मैसूस करें कि आपके शरी के सभी मसल्स कितने रिलाक्स कितने कमफर्टेबल हो गए हैं अपनी यान तरिक शांती और शितिल्था को मैसूस करें मन और शरीर की इस शांत स्थिति के साथ अपने आप से पूछें मुझे अपने जीवन में क्या हासल करने की इच्छा है मुझे अपने जीवन में क्या हासल करने की इच्छा है जीवन में अपने लक्ष की स्पष्ट तस्वीर प्राप्त करें अब जब आपके पास स्पष्टता है तो अपने आप से पूछें इस लक्ष को पूरा करने में मेरा सबसे बड़ा डर क्या है मेरे लक्ष को प्राप करने की नेगेटिव प्रभाव क्या है जब आपके प्रापप प्राप्त करहते है क्षक्राप और यद जब आपके जब आपके प्राप्त करने अपके शज़ स्पष्टता है अब जब आप अपने डर को जान गई हैं तो अपने आप से पूछें कि यह डर कहां से आ रहा है क्या यह बच्पन से आ रहा है इसी के साथ यह याद करने की कोशिश करें कि आपको पहली बार ऐसा कब मैसूस हुआ था अपने पिछले अनुभाओं से मैंने क्या सीख ली है अगर आपको आज अपने सभी उत्तर नहीं मिले हो तो भी चंता ना करें सही समय पर आपको अपने सभी उत्तर मिल जाएंगे अपना धैर बनाए रखें अपने डर के ओरिजिन जानकारी के साथ अब इस डर को हमेशा हमेशा के लिए त्यागने का समय आ गया है आपको अब इसकी आवश्यक्ता नहीं है हो सकता है कि यह आपके जीवन के किसी मोर पर उप्यूक्ट रहा हो लेकिन अब उन्हें अच्छे के लिए रिहा करने का समय आ गया है सो अब अपने शरीर को सर से लेकर पैर तक स्कान करें और अपने इंट्यूशन अंदर ज्ञान से ध्यान दें कि आपने अपने शरीर में सफलता का यह डर कहां कहां स्टोर किया है इन सभी जगहों को नोट करें अब इस डर को कोई रंग और काखार दें और है सांस के साथ कल बना करें और मैसूस करें कि यह चित्र आपके शरीर के अलग अलग अंग से निकल रहा है और आकाश में समा रहा है अब समय आ गया है कि आप अपने मन और शरीर से इस डर को दूर कर दें तो सुनिश्चित करें कि सब कुछ बाहर निकल रहा है आपने अपने जीवन से सफलता के डर को सफलता पुर्वर निकाल दिया है और अब आप इस आत्म विश्वास आत्म सम्मान करूना और मन की स्पष्टता के साथ बदल रहे हैं देखें इन सकारतमक उच्छाओं के साथ आपका शरीर कैसा हलका और तनाव मुक्त मैसूस कर रहा है कल्पना कीजिए और मैसूस कीजिए कि अब से आपका जीवन कितना शानदार होगा कैसे अपने गोंस को प्राप करना आपकी जीवन में सकारतमक बदलाव ला रहा है इन भावनाओं और छवियों को याद रखें यह आपको प्रेन और होसला देते रहेंगे यह खाम्याबी के खयार और तस्वीर आपकी चहरे पर मुस्कान ला रही है अपने चहरे पर अपनी मुस्कान को मैसूस करें उसका आनद ले अब आप एक लंबी घैरी सांस ले सकते हैं अपने तनाव मुक्ठ शरीर को मैसूस करें और जब ही आप तयार हों अपनी आखें खोल दें और उत्साह से अपने दिन का शुरुवात करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक आइकन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें अधिक जानकारी के लिए आप मेरे वेबसाइट mindblissful.com पर जा सकते हैं आपका दिन शुब और मंगल मैं हो धन्यवाद किल भी सब्सक्राइब करें और मैं भी सब्सक्राइम किल रहे बार नमा मंगल मैं बार रहावद